हेलो प्रेंट्स वेल्कम टो अवर यूटूब चैनल एलफा टेकनोलोजी मैं हितेज बदवाव आपके अपने चैनल में आपका स्वागत करता हूँ आज के टोपिक में हम डिसकस करेंगे MS Paint के अंदर एक पिक्चर को टेक्स के अंदर कैसे अड़्जेस्ट किया जाता है तो सबसे पहले हम विंडो की प्लस आर का यूज करेंगे ये रन कमांड का डैलो बोक्स होता है जैसी आप रन कमांड पर क्लिक करेंगे आपने ओपन में जो सोफ्ट्वेर ओपन करना है आप उसका नेम इंपुट कराएंगे इसके बाद हम यहाँ पर टैक्स को इंपुट कराएंगे सबसे पहले आपने टैक्स पर जाना है जो टैक्स आप यहाँ पर लिखना चाहें आप अपने अकोडिंग वो टैक्स यहाँ पर एड करा सकते हैं टैक्स को एड कराने के बाद हम पेस्ट के पेस्ट फरोम उप्शन पर जाकर एक पिक्चर को इंसर्ट कराएंगे जो पिक्चर आप इंसर्ट कराना चाहो आप अपनी चोज से उस पिक्चर को इंसर्ट करवा सकते हैं आप ओपन पर जैसे ही क्लिक करेंगे आपको MS पेंट पर पिक्चर आपकी दिखाई दे जाएगी आप पिक्चर के साइज को री साइज अपनी मज़ी से कर सकते हैं जैसी कि हम इस पॉइंट से कर रहे हैं अब हम चाहते हैं जो हमारा टेक्स्ट अलफा है वो इस पिक्चर के अंदर अडजेस्ट हो जाएगी तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कलर टू को बलेक करेंगे और सेलेक्ट ओप्शन के डाउन साइड जाकर हम ट्रांस्पिर्न सेलेक्शन का ओन करेंगे जैसे ही आप ट्रांस्पिरेन सेलेक्शन का मतलब होता है कि आप फ्रेंट और बैक दोनों साइड का वियू देख सकते हैं लेकिन हम यहां से मुव कराएंगे तो आप देख सकते हैं जो हमारा टेक्स्ट है वो एक पिक्चर की लेयाउट में कन्वर्ट हो चुका है लेकिन ह चाहते हैं जो हमारा टेक्स्ट है हमें सिर्फ वही विजिबल हो यह जो ब्लैक एरिया है और जो पिक्चर का एक्स्टर एरिया है वो रिमूब हो जाना चाहिए तो क्या करेंगे आपको कलर टू को वापिस वाइट करना है सलेक्ट के मौर उप्शन में जाने के बाद आपको सलेक्शन का यूज करना है उसके बाद आप डिलीट बटन का यूज करेंगे और जैसे ही आप अपने इस अबजेक्ट को यानि जो हमारा एलफा टेक्स्ट है आप इसको अपने अकोडिंग कहीं पे भी विजिबल करवा सकते हैं और एक्जामपल हमने यहाँ पर मूब करव है यानि एलफा टेक्स के अंदर जो हमें यह दिखाई दे रही कलर नहीं यह एक पिक्चर है ऐसे ही और इंट्रस्टिंग वीडियो को जानने के लिए आप चैनल के साथ बने रहें बैल आइकन दबाना ना बुलने और आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया ह तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें थैंक यू